जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है बेस्ट एग्जाम के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज बात करने वाले हैं CRPF head constable ministerial recruitment 2023 के बारे में। जी हां दोस्तों, उससे पहले आप लोगों का रिक्रूटमेंट कब आया था और उससे पहले वाले प्रीवियस ईयर की जो कट ऑफ रही थी वो कितनी रही थी, क्योंकि पहले वाले रिक्रूटमेंट की बात करें जो कि 2016 में last time CRPF head constable का रिक्रूटमेंट आया था, जिसका एग्जाम 2017 में कंडक्ट करवाया गया था। तो यहां पर बात करेंगे क्योंकि काफी बड़े बदलाव इस बार कर देगा और 2016 की जो भर्ती थी उसमें मैं खुद भी था और मैं आज आप लोगों के सामने मैं अपना खुद का अनुभव भी शेयर करने वाला हूं कि किस प्रकार अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ था, इतना आसान कैसे होता है हेड कांस्टेबल में रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई करना, साथ ही इसकी कट ऑफ किस प्रकार रहती है, क्या मिनिमम नंबर लाने पर भी आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुला लिया जाएगा, आप सबसे पहले फिजिकल होगा या सबसे पहले आप लोगों का रिटन एग्जामिनेशन होगा, 2016 का रिक्रूटमेंट में क्या प्रोसेस हुआ था, कितने नंबर पर अभ्यर्थियों का हेड कांस्टेबल में सिलेक्शन हो गया था। तो बिल्कुल इस वीडियो में इसी के बारे में पूरी की पूरी जानकारी आप लोगों को डिटेल से बताने वाला हूं, क्योंकि आप लोगों की एग्जाम डेट भी आ चुकी है। तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें, तभी जाके आप लोगों को ये सारी जानकारी समझ में आने वाली जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को एक बार लाइक और एक बार शेयर जरूर कर दे अपने दोस्तों के पास में। हेड कांस्टेबल भर्ती से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसी डिपेंड करती है आप लोगों की कट ऑफ है, तो नंबर ऑफ वैकेंसी के अकॉर्डिंग जितनी कम वैकेंसी होगी कट ऑफ उतनी ही हाई जाती है, जितनी वैकेंसी ज्यादा होती है कट ऑफ भी थोड़ी कम रहती है। तो यहाँ पर 2016 में आप लोगों का जो लास्ट रिक्रूटमेंट आया था, जिसका 2017 में आप लोगों का एग्जाम हुआ था, उसके बारे में सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कितने नंबर पर अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हो गया था। देखो 2016 में जो आप लोगों को रिक्रूटमेंट आया था उसमें नंबर ऑफ वैकेंसी आपके थी वो छह सौ छियासी वैकेंसी वैकेंसी थी, लेकिन 2023 में जो 4 जनवरी से आप लोगों के ऑनलाइन फॉर्म शुरू हो रहे, इस बार वैकेंसी आप लोगों की चौदह सौ अट्ठावन वैकेंसी, वैकेंसी काफी बड़ी है क्योंकि लंबे समय के बाद में आप लोगों का रिक्रूटमेंट आया। अब देखो बात करते हैं इस रिक्रूटमेंट में सिलेक्शन प्रोसेस 2016 की भर्ती थी उसमें काफी बड़ा बदलाव इस बार 2023 में किया गया, क्योंकि 2016 में सबसे पहले हुआ था वो हुआ था आप लोगों का पीएसटी, पीटी और पीएसटी आप लोगों का हुआ था, उसके साथ ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था, डीवी हुआ था। और देखो पीटी और पीएसटी में वही आप लोगों का हाइट वेट चेस्ट हुआ था और नॉर्मली आप लोगों का डॉक्यूमेंट चेक हुआ था। काफी बच्चे थे जो क्वालिफाई करके आए थे। उसके बाद में सेकंड स्टेज पे हमारा यहाँ पर हुआ था 2016 वाले रिक्रूटमेंट में, वो हुआ था यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन। क्या हुआ था? रिटन एग्जामिनेशन हुआ था। और रिटन एग्जामिनेशन के बाद में यहां पर हमारा हुआ था अगले स्टेज में स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट यहां पर करवाई गई थी और टाइपिंग में जो क्वालिफाई हुए थे उनका फाइनल मेडिकल करवाया गया और फाइनल मेरिट लिस्ट पर उनका हेड कांस्टेबल फाइनल तौर पर सिलेक्शन हो गया था। अब देखो कट ऑफ की बात करते हैं तो उस समय आप लोगों का और इस समय में काफी बड़े बदलाव चेंजेस किए गए कि उस समय 2016 के रिक्रूटमेंट में 200 नंबर का आपका पेपर होता था और 200 ही मार्क्स का होता था, और यहां पर जो समय मिलता वो 120 मिनट का। तो यहां पर जो कट ऑफ बनी थी वो भी 200 में से कट ऑफ बनी थी। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, सीआरपीएफ हमेशा मिनिमम कट ऑफ मार्क्स पे ही अभ्यर्थियों को क्वालिफाई कर देता है, चाहे कितने भी अभ्यर्थी क्वालिफाई हो। और ऐसा ही किया गया था 2016 के रिक्रूटमेंट में। अगर 2016 की कट ऑफ के बारे में बात करें तो ईडब्ल्यूएस और जनरल को आप लोगों को पता है, जो अभ्यर्थी 40% मार्क्स लेके आए उन सभी को क्वालिफाई किया गया था। तो यहां पर जो भी बच्चे थे, क्योंकि पेपर यहां पर 200 नंबर का था, तो यहां पर 80 नंबर लाने वाले सभी अभ्यर्थियों को रिटन एग्जामिनेशन में क्वालिफाई किया गया था। मतलब सभी अभ्यर्थियों को जिनके 80 नंबर थे सभी को रिटन क्वालिफाई किया गया, उनको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया था। अब देखो ओबीसी एससी एसटी में जिनके 70 नंबर भी बने थे उन अभ्यर्थियों को भी टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया था। और जितने भी बच्चे क्वालिफाई हुए थे उनके बाद में टाइपिंग टेस्ट के लिए एक दिन में अलग अलग सेंटर, जैसा कि मेरा जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था वो हुआ था अजमेर में। अजमेर में सीआरपीएफ का बहुत बड़ा सेंटर है और वहां पर जीसी वन में हमारा हुआ था टाइपिंग टेस्ट। और टाइपिंग टेस्ट की मैं आप लोगों को बताऊं तो टाइपिंग टेस्ट के दिन 300 अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। एक दिन में 300 अभ्यर्थियों को बुलाया गया था हमारे, जिनमें से टाइपिंग में मात्र 2 से 3 अभ्यर्थी ही फाइनल तौर पर टाइपिंग में पास हुए थे। तो सबसे ज्यादा अभ्यर्थी बाहर हुए थे वो हुए थे टाइपिंग टेस्ट में। रिटर्न में काफी ज्यादा अभ्यर्थियों को क्वालिफाई किया जाता है, मिनिमम कट ऑफ नंबर लाने वाले अभ्यर्थियों को भी रिटर्न में क्वालिफाई कर लिया जाता है। तो आपको सबसे ज्यादा फोकस करना है वो करना है टाइपिंग टेस्ट में। रिटर्न से तो आप लोगों को, रिटर्न की तैयारी तो आप लोगों को करनी करनी है, क्योंकि रिटर्न जब तक आप क्वालिफाई नहीं करेंगे तब तक आप लोग टाइपिंग के लिए आप लोगों को नहीं बुलाया जाएगा। और फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है वो भी रिटर्न के बेसिस पे बनती है। तो रिटर्न की तैयारी तो आप लोगों को करनी है, साथ में टाइपिंग की तैयारी भी आप लोगों की बेहतरीन होनी चाहिए। अब देखो बात करते हैं 2023 के रिक्रूटमेंट के बारे में। 2023 के रिक्रूटमेंट में काफी बड़े बदलाव कर दिए गए, आप सभी को पता है, क्योंकि 2016 के रिक्रूटमेंट में सबसे पहले फिजिकल करवाया गया था, उसके बाद में रिटन एग्जामिनेशन करवाया गया था। लेकिन अब सब कुछ उल्टा हो गया, सिलेबस में बड़ा बदलाव कर दिया। अब आप लोगों के 200 क्वेश्चन नहीं आएंगे, अब आप लोगों के 100 की 100 ही क्वेश्चन यहां पर रहने वाले। और 100 क्वेश्चन में भी 25-25 के पार्टीशन में आप लोगों के क्वेश्चन आएंगे और ये 100 क्वेश्चन आपके 100 मार्क्स के होंगे और यहां पर आपको 90 मिनट का समय यहां पर दिया जाएगा। वैकेंसी काफी अच्छी है, 2023 वाले रिक्रूटमेंट में चौदह सौ अट्ठावन वैकेंसी जो कि काफी अच्छी वैकेंसी है। इस बार की कट ऑफ के बारे में मैं आप लोगों को बताऊं, और अच्छी बात यह है कि इस बार आप लोगों का सबसे पहले फिजिकल नहीं होकर सबसे पहले आप लोगों का रिटन एग्जामिनेशन करवाया जा रहा है। जी हां दोस्तों, रिटन एग्जामिनेशन करवाया जा रहा है। एग्जाम होगा वो होगा आप लोगों का सीबीटी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। सबसे पहले ऑनलाइन आप लोगों का एग्जाम करवाया जाएगा और ऑनलाइन जो आपका एग्जाम है वो 22 फरवरी से लेकर 28 फरवरी के बीच में आप लोगों का एग्जाम कराएगा। मतलब 22 तारीख से आप लोगों का एग्जाम शुरू होगा और 28 फरवरी तक आप लोगों का एग्जाम चलने वाला है। अब देखो बात करते हैं यहाँ पर इस रिक्रूटमेंट के बारे में। उससे पहले मैं आपको एक बार सिलेक्शन प्रोसेस बता देता हूं, क्योंकि 2016 और 2023 के रिक्रूटमेंट में काफी बड़े बदलाव हुए। इस बार आपके सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले होगा वो होगा सीबीटी। सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा।
और उसके बाद में जो भी बच्चे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में क्वालिफाई होंगे, कट ऑफ भी पहले ही बता दी गई है सीआरपीएफ की तरफ से कि इतने नंबर जो लेके आएगा उनको टाइपिंग के लिए बुला लिया जाएगा। अब देखो सेकंड स्टेज में होता है वो होगा इस बार टाइपिंग टेस्ट। क्या होगा? Typing test. और टाइपिंग में जो क्वालिफाई होंगे उन सभी का फिजिकल होगा, डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और डिटेल्ड मेडिकल होगा। जी हाँ दोस्तों, ये तीनों प्रोसेस अगर आप टाइपिंग क्वालिफाई करेंगे तभी इस बार आप लोगों का होने वाला है। अब कट ऑफ की बात करते हैं। देखो कट ऑफ का क्राइटेरिया है वो पहले ही सीआरपीएफ ने बताया और मिनिमम जो आपकी जो कट ऑफ है उसी पे आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुला लिया जाएगा। तो जनरल ईडब्ल्यू से अगर आप बिलोंग करते हैं और अगर आप 40 नंबर लेके आते हैं तो भी आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुला लिया जाएगा। लेकिन आपको तैयारी अच्छी तरह से करनी होगी क्योंकि बाद में आगे फाइनल मेरिट लिस्ट भी बनती है इसकी। उसके बाद ओबीसी, एससी और एसटी में जो भी बचे उनके 35 नंबर भी बनेंगे 100 में से, उन सभी को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुला लिया जाएगा। तो आपको कंफर्म है इतने नंबर आप लेके आएंगे तो आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए 100% बुलाया जाएगा। तो इसलिए आप लोगों को रिटर्न पे तो फोकस करना ही है, उसके साथ में टाइपिंग की तैयारी भी आपको आज से ही शुरू कर देनी है। इसके अलावा मैं आप लोगों को बता देता हूं, अगर आप सीआरपीएफ की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए हमारा वर्दी बैच आ चुका है और इस बचे हुए समय में आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि मैं 2017 के रिक्रूटमेंट में फाइनल मेरिट लिस्ट तक पहुंचा था। तो मैं आप लोगों को बता देता हूं, खुद का अनुभव आप लोगों के साथ में शेयर कर देता हूं, क्योंकि पेपर का जो लेवल है वो ज्यादा हार्ड नहीं आता है। पेपर का लेवल बहुत मॉडरेट आता है, लो लेवल का आता है। मैथ आपकी टेंथ लेवल की मिलेगी, उसके साथ ही रीजनिंग भी ज्यादा टफ नहीं आती है, हिंदी भी इतनी ईजी आती है, आप आराम से कर सकते हैं। और यहां पर आप लोगों को इस वर्दी बैच में ऑल सब्जेक्ट की क्लासें आप लोगों को मिल जाएगी, साथ ही उन सभी की पीडीएफ नोट्स भी आप लोगों को मिल जाएगा। सब कुछ आप, आपको बेस्ट फैकल्टी के साथ बेसिक से लेकर एडवांस तक आप लोगों को पढ़ाया जाएगा। सपनों को दीजिए नई उड़ान, क्योंकि दोस्तों वैकेंसी काफी लंबे इंतजार के बाद में आई है और आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी और अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी हैं वो एसएससी जीडी, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे रिक्रूटमेंट आए हुए हैं उनमें लगे हुए हैं। अगर आप हेड कांस्टेबल की जबरदस्त तैयारी करते हैं और टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करते हैं तो आप आराम से सीआरपीएफ में हेड कांस्टेबल के पद पर जा सकते हैं। और ये पूरा का पूरा कोर्स है वो मात्र आपको दो सौ निन्यानवे रुपए में दिया जाएगा, जिसमें आप बेहतरीन तैयारी घर बैठे कर सकते हैं। तो लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या प्ले स्टोर पे जाके भी बेस्ट एग्जाम सर्च कर सकते हैं और वहां से आप हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा और वहां से आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हो और अभी से अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं। इसके अलावा CRPF head constable ministerial भर्ती से जुड़ा आप लोगों का कोई भी डाउट है आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमें जरूर बताइएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।